सरोकार।
2000 रुपए का नोट चलन से बाहर, बसपा प्रमुख मायावती ने दी प्रतिक्रिया। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की 32वीं पुण्यतिथि, मंदिर में जारी हुआ ड्रेस कोड। बाराबंकी में शारदा नहर में दिखी दो डॉल्फिन, एक को रेस्क्यू करके सरयू में छोड़ा, दूसरी डॉल्फिन की तलाश जारी। हमीरपुर में अंतर जनपदीय चोरों का भांडाफोड़, पुलिस ने 5 शातिर चोरों को किया गिरफ्तार, मामले की जांच में जुटी पुलिस। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ईशा भार्गव, स्वागत है आपका प्राइम उत्तर प्रदेश में। तो निकाय चुनाव संपन्न होने के बाद भाजपा अब संगठन में बड़ा फेरबदल करने जा रही है, जहां बीजेपी जिला और महानगर अध्यक्ष बदलने की तैयारी कर रही है। बताया जा रहा है कि बीजेपी दो कार्यकाल पूरा कर चुके जिला और महानगर अध्यक्षों को बदलने की तैयारी कर रही है। इसको लेकर मंथन भी शुरू हो चुका है। इसके अलावा मंडल और बूथ कमेटियों में भी कुछ बदलाव संभव है। साथ ही इन बदलावों को केंद्रीय नेतृत्व से सलाह के बाद अगले महीने अंतिम रूप दिया जाएगा और बदलाव की सूची 30 जून के बाद आने की उम्मीद है। वहीं बसपा प्रमुख मायावती ने आरबीआई के 2000 के नोट वापस लेने के फैसले लेने के मामले में पहली बार अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। मायावती ने ट्वीट कर कहा कि करेंसी और उसकी विश्व बाजार में कीमत का संबंध देश का हित व प्रतिष्ठा से जुड़ा होने के कारण इसमें जल्दी जल्दी बदलाव करना जनहित को सीधे तौर पर प्रभावित करता है, इसलिए ऐसा करने से पहले इसके प्रभाव और परिणाम पर समुचित अध्ययन जरूरी है। सरकार इस पर जरूर ध्यान दे। वहीं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ विभांशु जुड़ चुके हैं। तो विभांशु, क्या कुछ कहा है मायावती ने?
ईशा, अगर बात की जाए तो 2000 के नोटों को चलन से बाहर होने की घोषणा के बाद जहां तमाम विपक्षी दल केंद्र सरकार पर हमलावर हैं, तमाम तरह के कटाक्ष कर रहे हैं, आपने देखा कि कल तमाम नेताओं की तरफ से प्रतिक्रिया आई। अगर बात की जाए तो सबसे देर से प्रतिक्रिया बीएसपी सुप्रीमो मायावती की तरफ से आई है। आज सुबह उन्होंने ट्वीट करते हुए कहीं ना कहीं सरकार पर बड़ा हमला बोला है और कहा है कि करेंसी वो उसकी विश्व बाजार में कीमतों का संबंध देश का हित और प्रतिष्ठा से जुड़ा होने का कारण है। इसका जल्दी से जल्दी बदलाव करना सीधे तौर पर जनहित को प्रभावित करना है। तो साफ तौर से उनके ट्वीट से आप देख सकती हैं कि नोटों के जो देखा जाए तो 6 साल 6 महीना 2000 का नोट टाइम पीरियड तक रहा, उसके बाद उसे कहीं ना कहीं अब वापस लिया जा रहा है। इसको लेकर कहीं ना कहीं मायावती अपने ट्वीट से कहते हुए नजर आ रही हैं कि इससे जो विश्व है वहां पर गलत प्रभाव पड़ेगा और कहीं ना कहीं देखा जाए तो उनके ट्वीट के बाद अब सियासी घमासान तेज हो गया है। अगर आपको बताएं कि कल सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जहां ये कहते हुए नजर आए कि कुछ लोगों ने अपनी गलती समझ आई और 2000 के नोट मामले में ऐसा ही हुआ, तो साफ तौर से जहां एक तरफ देश के प्रधानमंत्री को अखिलेश यादव टारगेट करते हुए नजर आए, तो इशारे ही इशारों में आज सुश्री मायावती भी उस रेस में कहीं पीछे नहीं है।
जी जी, जैसा कि विभांशु बसपा प्रमुख मायावती ने ट्वीट किया है, वैसे ही कई विपक्ष के जो नेता हैं वह हमलावर दिखाई दे रहे हैं इस फैसले को लेकर।
जी बिल्कुल, निश्चित तौर पे बसपा सुप्रीमो के साथ साथ तमाम विपक्षी दलों के नेता, चाहे बात की जाए उत्तर प्रदेश, चाहे बात की जाए कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक के नेता कहीं ना कहीं इस मामले को लेकर कटाक्ष करते हुए नजर आए हैं।
जी
किसी का कहना है कि अगर बदलना ही था तो लाया क्यों गया, और जो तमाम दावे वादे किए जा रहे थे कि इससे कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार पर एक बड़ा सेधमारी होगी, उसका क्या असर रहा, सरकार इसको बताए, तमाम सवालों को पूछा जा रहा है।
जी
और आपको बताएं कि अगर बात की जाए तो कल दिल्ली के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने भी एक तीखा प्रहार किया था। इसके बाद आपको बताएं कि अगर बात की जाए तो आने वाले 4 महीनों में 2000 के नोट को आरबीआई की तरफ से गाइडलाइन है कि उसे वापस किया जाए, उसके बाद वो कहीं ना कहीं वैध नोट के रूप में नहीं रहेगा।
जी बिल्कुल, इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए धन्यवाद विभांशु। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की 32वीं पुण्यतिथि पर सोनिया, राहुल, प्रियंका और मल्लिकार्जुन खड़गे ने वीर भूमि जाकर उन्हें श्रद्धांजलि दी। 32 साल पहले 21 मई 1991 को तमिलनाडु के श्रीपेरबुंदुर में एक आत्मघाती हमले में राजीव गांधी की जान चली गई थी। राहुल गांधी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो भी शेयर किया है जिसमें उनके पिता को उन्होंने श्रद्धांजलि दी। उन्होंने लिखा, पापा आप मेरे साथ ही हैं, एक प्रेरणा के रूप में यादों में सदा। इस वीडियो में बताया गया है कि राजीव गांधी ने देश में विकास में क्या क्या योगदान दिया है।
वहीं लखनऊ विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष डॉक्टर इंद्रमणि त्रिपाठी के द्वारा शहर में अवैध निर्माण के खिलाफ प्रभावी कार्रवाई किए जाने के निर्देशों के क्रम में प्रवर्तन जोन 1 और प्रवर्तन जोन 5 की टीम ने 5 मंजिला अवैध अपार्टमेंट समेत 35 रो हाउस भवनों को सील कर दिया है। प्रवर्तन जोन 5 की जोनल अधिकारी श्रद्धा चौधरी ने बताया कि लगभग 540 वर्ग मीटर क्षेत्रफल में 5 मंजिला अपार्टमेंट का निर्माण कराया गया था। वर्तमान में बिल्डर द्वारा बिल्डिंग में फिनिशिंग का कार्य कराया जा रहा था। बिना स्वीकृत मानचित्र के कराए जा रहे इस अवैध निर्माण को सील किया गया है। की तरफ से एक बड़ी कार्रवाई सामने आई है, जहां 5 मंजिला अवैध अपार्टमेंट को सील कर दिया गया है। आपको बता दें, लगातार एलडीए अवैध निर्माण पर कार्रवाई करती हुई नजर आ रही है। आए दिन अवैध निर्माण पर एलडीए बुलडोजर चलाती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें, वहीं इस बीच अब एलडीए की एक और बड़ी कार्रवाई सामने आई है, जहां 5 मंजिला अवैध निर्माण पर उन्होंने सील कर दिया है उसे। आपको बता दें, 5 मंजिला अवैध अपार्टमेंट को एलडीए ने सील कर दिया है। तो आपको बता दें, 5 मंजिला अवैध अपार्टमेंट सील कर दिया गया है। वहीं अगली खबर, मुजफ्फरनगर के बालाजी मंदिर में भगवान के दर्शनों के लिए आने वाले श्रद्धालुओं के लिए ड्रेस कोड का बोर्ड लगाने का मामला सामने आने के बाद अब मथुरा के वृंदावन में भी इस तरह का मामला सामने आया है। यहाँ के राधा दामोदर मंदिर में श्रद्धालुओं से मर्यादित कपड़ों को पहनकर आने के लिए कहा गया है। इस बोर्ड की वजह से मंदिर चर्चा में आ गया है। सेवायत पूर्ण चंद गोस्वामी ने अन्य मंदिर संचालकों से भी ऐसे वस्त्र पहनकर आने वाले श्रद्धालुओं पर रोक लगाने का आह्वान किया है। उन्होंने बताया कि हमारी संस्कृति और शास्त्रों में मंदिरों में ऐसे वस्त्र पहनकर आना निषेध बताया जाता है। बता दें कि देश के अलग अलग हिस्सों में मंदिरों में मर्यादित वस्त्र पहनने आने को लेकर आह्वान हो रहा है। उधर बांके बिहारी मंदिर के प्रबंधक ने कहा कि धार्मिक स्थलों पर अमर्यादित वस्त्र पहनकर नहीं आना चाहिए, मंदिर की परंपरा का ध्यान रखना चाहिए। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ विभांशु जुड़ चुके हैं। तो विभांशु, आए दिन किसी ना किसी मंदिर से ऐसी जो निर्देश हैं वो जारी किए जा रहे हैं, क्या कुछ वजह है इसके पीछे?
जी, मुजफ्फरपुर नगर के बालाजी मंदिर में श्रद्धालुओं के लिए ड्रेस कोड के बोर्ड लगाने के बाद अब मथुरा के वृंदावन में भी इस तरह का मामला सामने आया है। यहाँ के अगर बात की जाए तो दामोदर मंदिर में श्रद्धालुओं को मर्यादित कपड़े पहनकर आने के ही अपील की गई है। इसकी वजह से कहीं ना कहीं मंदिर चर्चा में आ गई है। आपको बता दें कि मंदिर के अलग अलग जगहों पर इस तरह के बोर्ड लगाए हैं। साफ तौर से अगर बात की जाए तो तमाम विदेशी सैलानी और खासकर तमाम ऐसे मथुरा लोग जाया करते हैं, वहां पर मंदिर प्रशासन की तरफ से एक अपील के तहत ये बात कही गई है कि मर्यादित वस्त्र को पहनकर ही मंदिर में आए। और आपको बताएं कि किसी तरह के वेस्टर्न और साथ ही साथ तमाम जगहों पर ऐसे कपड़ों को देखा गया है मंदिरों के अंदर में, जिससे कहीं ना कहीं जो तमाम श्रद्धालु थे उनके अंदर एक आक्रोश था। इसको लेकर अब बोर्ड लगा दिए गए हैं। ऐसा अगर बात की जाए तो आप अगर देख ले तो देश के ऐसे तमाम मंदिर हैं, चाहे तिरुपति बालाजी हो या महाकाल जो कि मध्य प्रदेश में है, वहां देखा जाए तो तमाम ऐसे जगह ऑलरेडी मंदिर है जहां जब श्रद्धालु अपने दर्शन के लिए जाते हैं, पूजा पाठ के लिए जाते हैं, तो एक ड्रेस कोड के तहत पूजा अर्चना करते हैं।
जी जी जी
साफ तौर से अगर देखा जाए तो ये नियम लगातार सालों से चलते आ रहे हैं। अब मगर धीरे धीरे अब मुजफ्फरनगर के बाद मथुरा के भी मंदिर में ड्रेस कोड को लेकर नवे कहीं ना कहीं अपील की गई है। इसको लेकर अगर बात की जाए तो तमाम जगहों पर आए दिन विवाद होता था कि ऐसे कपड़ों को, खास तौर से वेस्टर्न कपड़ों को पहनकर मंदिरों में लोग आते थे, इसको लेकर आपत्ति जताई जाती थी।
जी
अब मंदिर प्रशासन की तरफ से साफ तौर पे इस तरह के कपड़ों को, मर्यादित वस्त्र के कपड़ों को ही डाल के आने की अपील की गई है।
जी जी जी
आपको बता दें कि दामोदर दास मंदिर कहीं ना कहीं देखा जाए तो राधा कृष्ण जी की लीला और का भूमि है और वृंदावन को सात देवी देवताओं के प्रकाश स्थली भी कहा जाता है।
जी
और इससे साफ है कि कहीं ना कहीं देवी स्थलों पर जो वेस्टर्न कपड़े हैं उससे जो श्रद्धालुओं का कहना है कि इससे माहौल बिगड़ता है और धार्मिक और साथ जो सांस्कृतिक कपड़े हैं उसको पहन के आएंगे तो एक निश्चित तौर से माहौल बेहतर रहेगा, ऐसा श्रद्धालुओं का कहना है।
जी तो जी जी विभांशु, तो जो विदेशी सैलानी है क्या उन पर भी कहीं ना कहीं ये निर्देशित है?
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए तो साफ तौर से जो पुरुष नेकर बरमूडा या महिला शॉर्ट्स कपड़े पहनकर आती थी उसको लेकर कहीं ना कहीं उनकी तरफ से निर्देश दिया गया है, चाहे वो विदेश के हो या देश के हो, जो भी नेकर या बरमूडा पुरुष पहनता है या महिलाओं के द्वारा शॉर्ट्स कपड़े पहने जाते हैं तो उनकी अपील, मंदिर प्रशासन की तरफ से अपील है कि मर्यादित कपड़ों को पहनकर आए, जिससे कहीं ना कहीं मंदिर के अंदर एक अच्छा माहौल बना रहे।
जी जी
और अब देखने वाली बात ये होगी कि अब ड्रेस कोड के बोर्ड लगाने के बाद इसका कितना पालन जो श्रद्धालु हैं वो करते हैं। जी।
बिल्कुल विभांशु, तो ये देखने वाली बात होगी कि कहाँ तक लोग इस जो ड्रेस कोड है इसको पालन करते हैं। धन्यवाद विभांशु इस खबर पर जुड़ने के लिए।
वहीं शाहजहांपुर में शहर के टाउन हॉल स्थित एक होटल में नवनिर्वाचित महापौर और पार्षदों का अभिनंदन समारोह आयोजित किया गया, जहां वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने पहुंचकर दीप प्रज्वलित कर शुभारंभ किया। वहीं इस दौरान वित्त मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने कार्यक्रम संबोधित करते हुए कहा कि राजनीति को मिशन बनाकर काम करेंगे तो इस युग में सम्मान मिलेगा, आगे आने वाली पीढ़ी याद रखेगी। वहीं बाराबंकी के देवा क्षेत्र के मित्तई के पास से गुजरी डबल शारदा नहर में शनिवार को 2 डॉल्फिन देखे जाने पर वन विभाग की सजगता कम आ गई और डीएफओ रुस्तम परवेज की ओर से तत्काल निगरानी कराने के साथ ही टीएसए की लखनऊ यूनिट को सूचना दी गई। इस पर टीएसए के एक्सपर्ट डॉक्टर शैलेंद्र सिंह और अरुणिमा सिंह ने मौके पर पहुंचकर करीब 6 घंटे की मेहनत के बाद एक डॉल्फिन को सुरक्षित बाहर निकाल लिया और दूसरी डॉल्फिन नहर के तेज बहाव और अंधेरे के कारण आगे निकल गई, जिससे आज रेस्क्यू करके बाहर निकाला जाएगा। इस बीच निकाली गई डॉल्फिन को सरयू नदी में छोड़ दिया गया है। वहीं भक्तों को बाबा विश्वनाथ के दरबार में पहुंचने में कोई परेशानी ना हो, इसके लिए योगी सरकार ने हर तरह के प्रबंधन किए हैं, जहां चिलचिलाती धूप और तपती जमीन से श्रद्धालुओं को बचाने के लिए सरकार ने काशी विश्वनाथ धाम के आंगन में मैट बिछवाकर जर्मन हैंगर से छांव की व्यवस्था कराई है, जो कि भक्तों को बारिश से भीगने से बचाएगी। वहीं उस भारी गर्मी में एयर कूलर से बाबा के भक्तों को काफी राहत मिल रही है। साथ ही धाम के आंगन में भक्तों के लिए वाटर कूलर की भी व्यवस्था की गई है। तो आपको बता दें, धूप और गर्मी से बचने के लिए सीएम योगी की तरफ से कई इंतजाम किए गए हैं काशी विश्वनाथ धाम में। वहीं श्रद्धालुओं के लिए कई खास इंतजाम देखे जा रहे हैं। वहीं धाम के अंदर मैट की भी व्यवस्था है, साथ ही कूलर भी लगवाए गए हैं। गर्मी को देखते हुए आपको बता दें, काशी विश्वनाथ में सीएम योगी की ओर से कई इंतजाम किए गए हैं। आपको बता दें, वहीं देवरिया जनपद में एक समूह की महिला ने जिला कार्यक्रम अधिकारी पर बच्चों के राशन लूट लेने का गंभीर आरोप लगाया है। जीवन ज्योति समूह की महिला मालती चौहान ने बताया कि जिला कार्यक्रम अधिकारी द्वारा मेरे समूह की कुछ महिलाओं को समूह से निकाल दूसरी महिलाओं को रख लिया गया और बिना मेरी जानकारी के 2.5 लाख रुपया समूह के खाते से निकलवा लिया गया और ड्राई फ्रूट राशन अवैध तरीके से बेच दिया गया। जब इसकी जानकारी जिला कार्यक्रम अधिकारी को दी गई तो मुझे शारीरिक और मानसिक रूप से परेशान करने लगे। इसकी जानकारी अधिकारियों को भी दी गई, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
डीसी मन जो भी हमारे विभाग के डीसी सर हैं उनको दें, विजय शंकर राय साहब को भी दी कि मेरे साथ सर ये हो रहा है और ये चुरा करके, और जो महिलाएं चुरा रही हैं और कार्यक्रम अधिकारी द्वारा उसी महिलाओं को राशन बांटा, चोरों को ही दिया जा रहा है कि हाँ आप बांटिए और खूब चोरी करिए और लूटिए इसको। और जो ये पात्र व्यक्ति हैं, जो इसके छोटे छोटे बच्चे पात्र होते हैं, उनको वहाँ तक राशन नहीं पहुँच पा रहा है। इसकी जानकारी मैंने इनको दी है।
वहीं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ रवि जुड़ चुके हैं। तो रवि, क्या है ये पूरा मामला?
ये बेहद गंभीर मामला है। एक समूह की महिला ने जिला कार्यक्रम अधिकारी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। जीवन ज्योति समूह की महिला ने मालती चौहान ने बताया कि जिला कार्यक्रम अधिकारी द्वारा मेरे समूह की कुछ महिलाओं को मेरे न रहने पर उन्हें निकाल दिया गया और उनके खाते से भी 2.5 लाख रुपए की गबन की गई और ड्राई फूड की राशन भी अवैध तरीके से बेच दिया गया। जब इसकी जानकारी जिला कार्यक्रम अधिकारी को दिया गया तो उन्होंने मुझे शारीरिक व आर्थिक रूप से परेशान भी किया जा रहा है। और जब इस विषय पर सीडीओ से बात किया गया तो सीडीओ ने बताया कि जांच कर उचित कार्रवाई की जाएगी।
कोई कार्रवाई की गई है इसको लेकर?
अभी नहीं, अभी सीडीओ ने बताया कि यह व्यक्तिगत मामला है और इस पर जांच की जाएगी। जब सीडीओ से बात किया गया तो उन्होंने जांच का हवाला दिया।
जी, इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए धन्यवाद रवि। वहीं हरदोई शहर से सटे हुए नीर गांव में दिल दहला देने वाला हादसा सामने आया। हादसे में ननद भौजाई की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि उन्हें बचाने में कई लोग झुलस भी गए। बता दें कि घर में बारात आने वाली थी, घर की महिलाएं पकवान बना रही थी, तभी गैस सिलेंडर पलट गया, जिससे आग लग गई, जिससे दो महिलाओं की जिंदा जलकर दर्दनाक मौत हो गई। वहीं इन दोनों के बचाने में कई अन्य लोग झुलस भी गए हैं। वहीं सूचना पर डीएम और एसपी मौके पर पहुंची और दोनों शवों को कब्जे में ले लिया। वहीं इस घटना के बाद पूरे इलाके में कोहराम मच गया है।
में मंजू जी और शर्मिला ये दोनों लोग खाना बना रहे थे। उसी वक्त वहाँ पे एक सिलेंडर रखा हुआ था, वो गिर गया, जिससे उसका पाइप निकल गया और उसमें आग पकड़ लिया। उस आग की चपेट में उक्त दोनों महिलाएं आ गई, जिससे झुलस गई और उसमें मौके पर ही उन दोनों की मृत्यु हो गई। थाना स्थानीय स्तर से उपरोक्त में पंचायतनामा एवं पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है।
सिंह की जो पत्नी थी मंजू सिंह, वो खाना बना रही थी और संजीव सिंह की बहन पड़ोस में ही बैठी हुई थी। तो जब तक सिलेंडर लीकेज हुआ, लीकेज की वजह से आग लग गई, जिससे दोनों लोगों की मृत्यु हो गई है और कई लोगों को बचाने में मतलब झुलस गए हैं। मतलब संजीव सिंह की जो माँ है बिटद्दे सिंह, वो भी काफ़ी बुरी तरीके से जली हुई हैं और छोटी बहन रेणु सिंह वो भी जल गई हैं। कई लोग मतलब बचाने में जले हुए हैं, लेकिन दो लोगों की डेथ हुई है, मंजू सिंह की और शर्मिला सिंह की, जो संजीव सिंह की एक पत्नी है और एक बहन है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अरविंद सिंह है।
एक दर्दनाक मामला सामने आपको बता दें, जहां दुल्हन की मां और बुआ जिंदा जलकर मौत हो गई, जिनकी आपको बता दें वहीं इसके बाद अब दोनों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। साथ ही अब पुलिस मामले की जांच भी कर रही है। आपको बता दें बारात आ रही थी इस घर में जहां पे ये हादसा हुआ है। वहीं जो गैस सिलेंडर था ये पलट गया, जिसके बाद दो महिलाओं की मौत हो गई। आपको बता दें वहीं दोनों महिलाएं जिंदा जलकर जिनकी मौत हो गई, जिनको बचाने के लिए कुछ लोग भी आए थे वो भी झुलस गए। आपको बता दें उनकी भी जो हालत है वो गंभीर बताई जा रही है। बाराबंकी में तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्रॉली और हाफरडाला में भिड़ंत हो गई। हाफडाला में बैठे 5 लोग घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। फतेहपुर से किंतूर को डीजे लेकर जा रहा था फाफाडाल की तभी ट्रैक्टर ट्रॉला में जोरदार टक्कर मार दी। हाफरडाल में 5 लोग बैठे हुए थे। आपको बता दें फतेहपुर रामनगर मार्ग पर अमोली काला गांव के पास की ये पूरी घटना बताई जा रही है। वहीं उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले की राठ कोतवाली पुलिस ने पावर हाउस के पीछे से 5 अंतरजनपदीय चोरों को गिरफ्तार कर लिया है और उनके पास से 8 मोटरसाइकिलों को बरामद भी किया गया है, जो प्रदेश के महोबा, झांसी और हमीरपुर जिलों से चुराई गई थी। वहीं अपर पुलिस अधीक्षक ने इस गैंग के सदस्यों की गिरफ्तारी पर इन गिरफ्तार करने में अहम भूमिका निभाने वाले झुलसे पुलिसकर्मियों को इनाम भी दिया है।
कर रहे थे तो 3 मोटरसाइकिलें आती हुई दिखी, जिनको रोकने का प्रयास किया गया तो भागने लगे और उनको पकड़ा गया। तो उनके पास से 3 मोटरसाइकिलें बरामद हुई और इसमें 5 व्यक्ति पकड़े गए हैं अपराधी। शुभम उर्फ सेठ, शिवम पुत्र ब्रजेश पटेल, मुमताज पुत्र लतीफ़, पवन कुचबंधिया पुत्र बालेंद्र, अखिलेश कुचबंधिया पुत्र भागवत दास और सुरेंद्र पुत्र स्वर्गीय इंद्रपाल। 5 अभियुक्त पकड़े गए, जिनके पास से कुल 8 मोटरसाइकिलें, मतलब 3 तो वहां पकड़ी गई, उनकी निशानदेही पे 5 मोटरसाइकिलें और बरामद हुई।
हमीरपुर जिले की राठ कोतवाली पुलिस ने पावर हाउस के पीछे से 5 शातिर चोरों को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें जो कि अंतर जनपदीय चोर बताए जा रहे हैं, उनके पास से 8 मोटरसाइकिल भी बरामद की गई है। साथ ही प्रदेश के महोबा, झांसी और हमीरपुर जिलों से आपको बता दें ये मोटरसाइकिलें चुराई गई हैं। वहीं अपर पुलिस अधीक्षक इस गैंग के सदस्यों की गिरफ्तारी पर इनको गिरफ्तार करने में अहम भूमिका निभाने वाले पुलिसकर्मियों को इनाम भी देगी। आपको बता दें साथ ही और भी लोगों की गिरफ्तारी होनी है। वहीं इस मामले को लेकर पुलिस मामले में जांच भी कर रही है। आपको बता दें अंतर जनपदीय चोरों का भांडाफोड़ किया है पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस।